हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको जिसके बारे में बताने वाले हैं वो है ट्रॉपिकूल की तरफ से Mini Fridge, जिसे आप कार हो या घर, आप कहीं पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये Mini Fridge पोर्टेबल होने के कारण आप इसे कहीं पे भी आराम से लेकर जा सकते हैं। इसका वेट लगभग तीन किलो है। इसमें किसी प्रकार का कोई आवाज़ नहीं आता है। हेलो, इसका साइज़ जो है सामने से चौड़ाई में साढ़े सत्रह इंच है, लंबाई में ग्यारह इंच है और साइड से चौड़ाई में आठ इंच है और इसकी क्वांटिटी जो है वो आठ लीटर की है। बॉक्स में आपको ये Mini Fridge मिलता है और घर पे यूज़ करने के लिए एक एसी कॉर्ड और कार में यूज़ करने के लिए दूसरा अलग से एक डीसी कॉर्ड मिलता है। चलो अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसे यूज़ कैसे किया जाता है। और प्लीज़ प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में घंटी का आइकॉन दबा दीजिए ताकि आगे भी मैं आपको ऐसी ही सही जानकारी दे सकूं। फ़िलहाल अभी हमने फ्रिज तो चालू कर दिया है। यहाँ पे देखिए मैंने कॉर्ड को जो है यहाँ पे लगाया है इसी कॉर्ड के यहाँ पे, क्योंकि अभी मैं इसे घर पे यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप इसे कार में लेके जाते हो तो आपको कार का जो डीसी कॉर्ड है वो यहाँ पे लगाना है जब आप कार में लेके जाओगे। और यहाँ पे अभी फ़िलहाल मैंने चालू तो किया हूँ, बट यहाँ से ये स्टॉप है। अगर मुझे इसके अंदर जो चीज़ें रखी है फ्रिज के अंदर उसे अगर ठंडी करनी हो तो वो ये मुझे स्विच जो है नीचे लेके जाना होता है ताकि वो चीज़ें जो अंदर रखी वो ठंडी हो सके। और अगर मुझे जो चीज़ें अंदर रखी उसे गर्म करना हो तो मुझे गर्म के लिए इसे स्विच को ऊपर रखना होता है। ये स्विच को ऊपर करना है ताकि वो चीज़ जो अंदर रखी वो गर्म हो। अगर आपको स्टॉप करना है तो आप यहाँ से स्टॉप भी कर सकते हो या डायरेक्ट प्लग से आप स्विच ऑफ कर सकते हो। और ध्यान दीजिएगा, जब आप स्विच को चेंज करते हो तो ये हरी लाइट चीज़ों को ठंडा करने के लिए है और ये लाल लाइट चीज़ों को गर्म करने के लिए है। अब इसमें जो आप फ्रिज के अंदर जगह देख रहे हो, ये यहाँ अंदर पूरा स्पेस ठंडा या गर्म करता है। फ़िलहाल मैं इसे अपने पर्सनल यूज़ के लिए रखा हूँ। मैं आपको कुछ बॉटल्स रख के बता देता हूँ। फ़िलहाल ये सब बॉटल जो है वो खाली है, इसमें पानी नहीं है, लेकिन एग्जाम्पल के लिए मैं आपको ये चेक करके बता देता हूँ ताकि आपको स्पेस का जो इसके अंदर का एरिया है पता चल जाए। देखिए सारी बॉटल इस फ्रिज के अंदर आ जाती है एक साथ। जैसे ये एक लीटर की बॉटल है, ये साढ़े सात सौ एम एल की बॉटल है, ये छः सौ एम एल की बॉटल है, ये छः सौ एम एल की बॉटल है, ये पाँच सौ एम एल की बॉटल है। लेकिन ध्यान दीजिएगा आपके बॉटल की लंबाई दस इंच से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि दस इंच से अगर लंबाई ज़्यादा होगी आपके बॉटल की तो वो इस Mini Fridge के अंदर नहीं आएगी।
और ध्यान दीजिएगा, इस Mini Fridge को यूज़ करने से पहले आप डेढ़ से दो घंटा इस Mini Fridge को पूरी तरह से खाली रख के ठंडा कर लीजिएगा। और इसमें आप नॉर्मल फ्रिज की तरह सब्ज़ी, फल, फ्रूट, पानी, कोल्ड ड्रिंक रख सकते हो। वैसे इस Mini Fridge की कीमत लगभग छः हज़ार रुपया है। एक साल की वारंटी के साथ आपको ये Mini Fridge मिलता है और इस Mini Fridge में नॉर्मल फ्रिज की तरह कंप्रेसर नहीं लगा हुआ है। नॉर्मल फ्रिज के कंपेयर में इस फ्रिज में चीज़ें नॉर्मल फ्रिज के जितना ठंडा तो नहीं होता है, पर फिर भी अच्छा खासा ठंडा हो जाता है। 15 डिग्री से 20 डिग्री तक लगभग इसमें पानी ठंडा होता है और 60 डिग्री तक लगभग गर्म होता है। इसमें आप बर्फ़ जमा नहीं कर सकते। ये Mini Fridge आइस के लिए बिल्कुल भी नहीं है। और सबसे अच्छी बात यह है कि मुझे इस फ्रिज को लेके एक साल से ज़्यादा हो गया है। मुझे तो ये पर्सनल यूज़ के लिए बहुत अच्छा लगा है। मैं इसको कहीं पे भी आराम से लेके जा सकता हूँ। नॉर्मल फ्रिज के जितना तो नहीं, पर ये पानी को काफ़ी अच्छा खासा ठंडा कर देता है। वैसे मुझे तो पिछले एक साल से कभी कोई प्रॉब्लम या इशू नहीं आया है इस Mini Fridge में। अगर आपको इस Mini Fridge को ख़रीदना हो तो मैंने नीचे लिंक दिया हुआ है। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।